गुड मॉर्निंग एवरीवन आप लोगों ने एकी मात्रा को सीख लिया हैं आज हम एकी मात्रा का अगला पार्ट पढ़ते हैं देखिए सभी बच्चों ने सीधा ही पढ़ना है और जिनको थोड़ी बहुत प्रोब्लम है तो वो जोड़ कर पढ़ सकता है नेहा और दिवेश बेला के घर जा रहे थे दशहरा आने वाला था रावन और मेगनाद के उतले खड़े थे दशहरे के दिन नेहा मेला देखने जाएगी आगे देखिए बेला का घर आ गया बेला बहुत खुश हुई बेला की माता जी ने सेब और केले मेज पर रखे सबने पेडे खाए और जलेबी भी खाई बेशन की बर्फी भी थी आगे देखिए शाम हुई नेहा और दिवेश चलने लगे माता जी ने बेर की दलिया दे दी नेहा ने कहा बेला दशहरे के दिन हमारे घर जरूर आना तो बच्चो एकी मात्रा का ये पूरा पेस आप लोगों ने अच्छे से रीड करना है और कोई भी आपको प्रोब्लम आती है तो आप मुसे शेर करें ये आपका आज का होंवक है इसके साथ ही आपने एकी मात्रा वाले धश शब्द लिखने है और मुझे वट्टैप पर सेंड करने है धन्यवाद